Hello everyone, so my name is Kuldeep Singh Rathore and welcome in GATE Wallah platform. So guys, आप सबको पता है कि आप लोगों के लिए कोई भी नोटिफिकेशन, इंपॉर्टेंट अपडेट और इन्फॉर्मेशन अगर आती है तो मैं प्रोवाइड करता हूं आपको GATE Wallah के प्लेटफॉर्म पर। और गाइज आप सबको मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि GATE जो है उसकी वैल्यू नेक्स्ट लेवल जा रही है, क्योंकि GATE से पीएसयू के रिक्वायरमेंट भी होते हैं, आईआईटी में मास्टर्स होती है, एनआईटी में मास्टर्स होती है और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी होती है। इवन आप फॉरेन में जाके स्टडीज़ कर सकते हो। लेकिन धीरे धीरे स्टेट गवर्नमेंट के जो एग्जामिनेशंस होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट जो रिक्रूटमेंट करती है उसमें भी GATE का वैल्यू बढ़ता जा रहा है। बहुत सारे ऐसे स्टेट गवर्नमेंट के आप एग्जांपल देख सकते हो जो GATE स्कोर के बेसिस पे लेते हैं। Punjab government, Haryana government, Madhya Pradesh government में जो वैकेंसीज निकली है वो GATE से ही उन्होंने ली है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपके पास आया है, Punjab state power corporation limited. तो यहाँ पे इस नोटिफिकेशन में अगर आप देखेंगे GATE 2023 के बेस पे रिक्रूटमेंट आ रही है, जिसमें Assistant Engineer OT Electrical के लिए वैकेंसी निकली हुई है और Assistant Engineer OT Civil के लिए वैकेंसी निकली हुई है। इसका जो फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट है वो है 8 जुलाई 2023। लास्ट डेट ऑफ सबमिशन अगर आप देखेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन का तो वो है 27 जुलाई 2023। यहाँ पे अगर आप Punjab state power corporation limited PSPCL में देखेंगे तो power generating and distribution company है जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के थ्रू ओवन्ड होती है, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर ये आती है। यहाँ पे GATE 2023 के जितने भी क्वालिफाई, ओनली अगर आपने क्वालिफाई भी कर रखा है तो आप इसका फॉर्म भर सकते हो। सारे आप बाकी जो एज क्राइटेरिया है और बाकी जो चीज़ें हम उनको ऑब्जर्व करने के बाद, इसके बाद आप PSPCL की जो ऑफिशियल वेबसाइट है www.pspcl.in, इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप सारा का सारा जो डाटा है वो भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखेंगे नेम ऑफ द पोस्ट जो है वो Assistant Engineer OT Electrical, Assistant Engineer OT Civil के लिए निकली हुई है। इलेक्ट्रिकल के बच्चों के लिए काफ़ी खुशखबरी है, 125 वैकेंसीज निकली हुई है एक ही यहाँ पे अगर आप देखेंगे एक ही ऑर्गेनाइजेशन में। असिस्टेंट इंजीनियरिंग में सिविल वालों के लिए 14 वैकेंसी निकली हुई है। पे स्केल जो आपका यहाँ पे अप्लाइकेबल रहेगा वो आपका डेफिनेटली यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस के हिसाब से डिसाइड होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए जो भी इन्फॉर्मेशन है मैं सारी प्रोवाइड करूंगा। एंड आप लोगों में से जिन्होंने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है, कुलदीप सर अंडर इसको pw, वो सब ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि वहाँ पे इस वेबसाइट, इसकी वेबसाइट की कहाँ अप्लाई करना है, इसकी और डिटेल, ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ सारी वहाँ पे मिल जाएगी और आपको एक स्टूडेंट कम्युनिटी भी मिल जाएगी जो इस एग्जाम के लिए तैयारी कर रही होगी या इस पी इस, इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे होंगे, तो उस कम्युनिटी में आप एक दूसरे की हेल्प कर सकते हो और डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट वहाँ पे मिलेगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पे अगर आप कैटेगरी वाइज देखोगे तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन किया हुआ है कि किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी निकली हुई है, तो दोनों ही का डिस्ट्रीब्यूशन आपको दिख जाएगा। एंड आगे अगर हम बात करें यहाँ पे जनरल के लिए उन इनके लिए जो भी कैटेगरी है वो भी यहाँ पे मेंशन करी हुई है। अब नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें सर हमें कितना GATE स्कोर होना चाहिए यहाँ पे अप्लाई करने के लिए, तो देखो अगर आप इलेक्ट्रिकल के बच्चे हो, आपके जनरल में 25 मार्क्स से अबाउ है, और बाकी अगर आप स्पोर्ट्स कोटा से हो, बीसी हो, एक्स सर्विसमैन हो तो 22.5 से भी ज़्यादा है। अगर आप एससी और पीडब्ल्यूडी के स्टूडेंट्स हो तो 16.6 से भी ज़्यादा अगर आपका स्कोर है आप एलिजिबल हो जाते हो। सेम सिविल के लिए आप देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने नोटिफिकेशन में डिटेल चीज़ें दे रखी है।
Assistant engineer OT के लिए अगर आप देखेंगे यहाँ पे full time regular BE BTech की डिग्री होगी या फिर बीएससी अगर आपने कर रखी है BSc engineering in electrical electrical electronics में, तो भी आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। मिनिमम 60% मार्क्स जो है वो आपके इक्विवेलेंट इसमें होने चाहिए यहाँ पे एआईसीटी के अंदर, एंड 60% जो मार्क्स है वो आपके ग्रेजुएशन में होंगे, तो आप इसमें एलिजिबल हो जाते हो। सिमिलरली क्वालिफिकेशन यहाँ पे एक और लिखा हुआ है, qualification of Punjabi is essential for all post. For this purpose all the candidate must have passed Punjabi of at least matriculation और its equivalent level up to the last date of submission of online application. तो आप जो है वो पंजाबी जो है उसके रिगार्डिंग आपके पास कोई कोर्स सर्टिफिकेट होना चाहिए, पंजाबी से रिलेटेड आपका मेट्रिकुलेशन होना चाहिए। जब आप यहाँ पे देखोगे last date of submission of online के एप्लीकेशन उससे पहले, तो ये कैटेगरी जो स्टूडेंट पंजाबी के बारे में अगर उन्होंने कभी पढ़ी है तो उन लोगों के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और इसमें एक पंजाब के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक अच्छा स्पेसिफिकेशन आ जाता है कि उन्होंने अपनी मदर टंग में ही स्टडी करी होगी, तो उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो जो डेफिनेटली पंजाब के स्टूडेंट है वो श्योरली इस फॉर्म को जरूर भरे, और जिनका मेट्रिकुलेशन और ये सब पंजाबी में रहा है वो सब भी भरेंगे। एज ए टीचर देखो मेरी ये मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सारे के सारे नोटिफिकेशन जो है वो मैं कवर करूं, क्योंकि मेरे लिए सारे स्टूडेंट एक जैसे होते हैं। इसमें से कई नोटिफिकेशन में आप एलिजिबल होते हैं, कई में आप एलिजिबल नहीं होते हैं, बट एज ए टीचर ये मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि सारे के सारे जो नोटिफिकेशन है मैं वहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दूं, जिससे जिसमें भी आप एलिजिबल हो उसमें आप अप्लाई कर दो। अगर आप किसी नोटिफिकेशन में एलिजिबल नहीं हो, आप अगले नोटिफिकेशन का वेट करो, तो आपके लिए कोई ना कोई ऐसा नोटिफिकेशन निकलेगा जिसमें आप एलिजिबल हो जाएंगे। यहाँ पे अगर आप बात करें सिविल के लिए भी इन्होंने सेम तरीके से लिखा हुआ है। GATE 2023-24 के बेसिस पे इन्होंने सिलेक्ट 2023 के बेसिस पे ये सिलेक्शन करने वाले हैं। एज लिमिट जो इन्होंने रखी है वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आप 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 37 ईयर से ऊपर ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जो अपर एज लिमिट है उसमें डिफरेंट कैटेगरी वाइज इन्होंने रिलैक्सेशन भी दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट रहेगा आपको जितने भी बच्चे हैं उनको अप्लाई करना पड़ेगा, उसके बाद में ये आपको डिटेल प्रोसेस जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर प्रोवाइड कर देंगे। तो गाइज आप लोगों को जल्दी से जल्दी यहाँ पे जाके अप्लाई कर देना है। एंड जो selection process है इन्होंने क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया हुआ, अगर आप यहाँ पे देखेंगे GATE 2023 के स्कोर कार्ड से आपको यहाँ पे सबसे पहले इन्फॉर्म किया जाएगा, उसके बेसिस पे आपको करंट रिक्रूटमेंट में देखा जाएगा एंड उसी हिसाब से फिर ये लोग मेरिट लिस्ट वगैरह आपकी जो है वो बना देंगे और आपका फाइनली उसी के बेसिस पे सिलेक्शन हो जाता है। तो आप इस डिटेल नोटिफिकेशन पूरा 56 पेज का इन्होंने नोटिफिकेशन दे रखा है। आप ये नोटिफिकेशन जो है इसमें बहुत सारे और भी सर्टिफिकेट कैसे होने चाहिए, कौन कौन से ऑर्डर हैं, सब चीज़ इसमें मेंशन है। आपकी जो भी क्यूरीज होगी वो सब इस नोटिफिकेशन में आपको दिख जाएगी। तो ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। टेलीग्राम चैनल मैंने आपको बता ही दिया है, कुलदीप सर अंडर इसको pw, तो उस टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। बाकी जल्दी से जल्दी जाके ये फॉर्म भर दीजिएगा। इस फॉर्म को भरने में कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप टेलीग्राम पे मेरे से डिस्कस कर सकते हैं, कुलदीप सर अंडर स्कोप pw के अंदर जाके। तो गाइज इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन अपडेट के साथ। आप लोग अपनी स्टडी पे फोकस रखिए, फुल कंसंट्रेशन के साथ, एक दिन सफलता आपको जरूर मिलेगी। Thank you so much guys, take care, bye bye.